जय श्री राम दोस्तों, आज दिवाली के इस पावन अवसर पर आज हम लोग हैं गुलाब की फील्ड में और मैंने जैसे पिछले वीडियो में आपको दिखाया था कि यहाँ पर पूरा प्लांट ऐसा लग रहा था जैसे डेड हो चुका है, बहुत ही ज़्यादा गड़बड़ है। पर आज जो रिकवरी फिर से, शायद मैंने बताया भी था उस वाले वीडियो में कि हम लोग इसमें बहुत जल्दी बहुत अच्छी रिकवरी भी लेंगे और आप देख रहे होंगे परिणाम हमारे सामने है। यहाँ पर हर पौधे की हर टहनी हर डाली में कलियाँ ही कलियाँ आने वाली है बहुत जल्दी तरीके से और फुटाव भी आप देख सकते हैं, बहुत ही लबरेज फुटाव आ चुका है। फूल की क्वालिटी तो वाकई में बहुत ही अच्छी सुधर चुकी है। जैसे हमारे बीच में किसान भी है जिनसे हम जानेंगे कि इसमें उस समय में जब हमने यहाँ पर स्टार्ट किया था ट्रीटमेंट, उस समय में और आज की कंडीशन में कितना बड़ा चेंज है तो वो भी जानते हैं। साथ ही मैं थोड़ा सा आपको दिखा दूं कि मैं उसी फील्ड पे फिर से हूं और काफ़ी अच्छा किसान भी काफ़ी खुश हैं। यहाँ पर जब हमने अभी फिर से शुरुआत करी थी इस फील्ड में जो पूरा डेड हो चुका है, हो चुका था ऐसा लग रहा था, और कई सारे लोग बोल रहे थे कि इसमें पीलापन आया हुआ है, कोई फंगीसाइड बता रहा था, कोई कुछ बता रहा था, कोई कुछ बता रहा था। किसान ने फिर से इस बार सुना और उसे अप्लाई करा। आज बहुत ही मुझे भी काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा है क्योंकि गुलाब के ऊपर शायद हमने पहली बार ट्रीटमेंट या सिस्टम में लेकर आए हैं इसे और बहुत अच्छी रिकवरी है, तो खुशी तो हमें भी काफ़ी महसूस हो रही है। इसमें दोस्तों एक तो फूल का साइज़ काफ़ी अच्छा आया है पहले की तुलना में। जैसे हम देखें तो फूल का साइज़ अगर देखें बहुत अच्छा और कलर भी डार्क रेड कलर, ये जैसे देख रहे हैं हम लोग, हर फूल हर फूल काफ़ी अच्छा है। कलियां ही कलियां स्टार्ट हो चुकी है और नया जो फुटाव आ रहा है वो भी काफ़ी सारी कलियां लेकर आ रहा है, एकदम कंटिन्यू है। तो किसान भी है, थोड़ा सा परिचय भी लेंगे और कितना साल हुआ इनको गुलाब की खेती करते करते और आगे क्या प्लानिंग है थोड़ी सी वो भी हम समझेंगे और उसे भी पूरा हमारे हैंडओवर करके ही कर रहे हैं कि आप जो बताएंगे वो ही हम करेंगे, तो थोड़ा सा समझते हैं। राम राम काका जी।
राम राम।
<laughs> क्या नाम है आपका?
दीपक वर्मा।
कहाँ से हैं आप?
पटलावत।
ग्राम पटलावत, तहसील धर्मपुरी, जिला धार, मध्य प्रदेश।
पटलावत,
आपके पास और कौन कौन सी खेती है इसके अलावा, क्या क्या करते हैं?
सोयाबीन है।
अच्छा।
और
जामफल का एक बगीचा लगा हुआ है और एक छोटी सी कुटिया है जिसके अंदर तो कई सारे पौधे लगा रखे हैं। गुलाब की खेती कितना समय हो गया आपको करते हुए?
पाँच साल हो गए हमको।
इस पौधे को लगाए हुए पाँच साल हो गए। लोग तो बोलते हैं कि एक या दो साल में खत्म हो जाता है।
पाँच साल हो गए।
मतलब हम क्या समझें कि एक बार इसको अगर लगा दिया तो कई सालों तक निकालने की जरूरत नहीं है। कुछ चीजें हैं जो शायद आप उस समय और कर लेते तो और बेस्ट होता, जैसे कि दूरी।
दूरी
दूरी हमारे पास थोड़ी सी कम रही, <laughs> पास में लगा हुआ है।
में थोड़ा लग गया है।
आगे का जो प्लान आ रहा है वहां पर हम दूरी भी मेंटेन करके चलेंगे प्रॉपर।
अच्छा मैं और समझना चाहूँगा कि एक दिन में अभी जब बीच में हमने ट्रीटमेंट स्टार्ट करे थे या जो कमज़ोर पौधा था, उस समय में कितना तोड़ रहे थे हम लोग फूल?
चार किलो के पाँच किलो पे आ गए तो पर डे।
बस इतना हो गया था। और फूल का साइज़ कैसा था?
हाँ पर डे आ गए।
मार्केट उसकी डिमांड?
छोटा एकदम। नहीं के वो हो गई थी वो तो खरीदार हाँ।
<laughs> मतलब खरीदार भी बोल रहे थे कि भले ही गुलाब है, पर उसकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि उसमें वो क्वालिटी नहीं थी।
हाँ ज़रूर क्वालिटी थी।
आज की कंडीशन में क्या है?
आज तो बढ़िया हो गया एकदम एकदम हाँ।
अच्छा फूल भी बढ़िया हो गया है, उत्पादन में कितना फ़र्क आया है?
उत्पादन में कई गुना बढ़ गया एक आज पच्चीस किलो के आसपास निकल रहा है पच्चीस kilo per day per day per day.
कितना एक आज 25 kilo per day per day. और नया क्या दिख रहा है अब और पौधे में?
फुटाव अच्छा हो रहा है इसमें नई कलियाँ बहुत आ रही है।
मतलब पूरा अच्छा पूरा का पूरा एकदम अच्छा लाल हो रहा है, फुटाव भी काफ़ी अच्छा आ रहा है।
पूरा पूरा लगा। जी।
ओके, और अभी क्या क्या आपने कुछ नया क्या करा है इसके अंदर?
इसके अंदर एक तो मैग्नीशियम चलाया और जो वही सब आपने चलाया हाँ आप लाए आप आपके निर्देश अनुसार चले हम आप।
ठीक है। मतलब जो हमने ट्रीटमेंट बताया वो आपने इस बार अप्लाई करा है। साथ ही <laughs> चलिए ठीक है, इसमें मैं एक चीज़ और बताने जा रहा था, जैसे कि यहाँ पर क्या हो रहा था कि फर्टिगेशन और सिस्टम वो कुछ प्रॉपर था नहीं, तो उसे भी हमने प्रॉपर करा है।
जी। कर दिया।
इसके साथ साथ ड्रिप का जो चेंज करा हमने वो भी काफ़ी अच्छा रहा।
चेंज हुआ हाँ वो भी है।
तो दोस्तों यहाँ पर जो ड्रिप लगा हुआ है ये ये पौधे के एकदम पास में लगा हुआ था। कोशिश करें कि बेड को इस तरह से बिल्कुल ना बनाए, क्योंकि ऐसी ऐसा बेड बनने की वजह से ड्रिप यहाँ पर जब डालते हैं तो ये फिसल के नीचे ही जाएगी। अगर ये बेड फ्लड बेड रहेगा तो बिल्कुल भी ड्रिप उसकी जगह से कहीं नहीं जाएगी। और ड्रिप इस वाले पौधे में पूरी फंस चुकी थी, अभी निकाल कर पूरी एकदम कंप्लीट है।
अलग कर दी
और आज की कंडीशन में बहुत अच्छा फुटाव है। नेक्स्ट वीडियो में हम सेशन में लेकर आएँगे कि इसके अंदर ऐसा क्या करेंगे, क्योंकि अगले आठ से दस दिनों के बाद फिर हम इस पे वीडियो बनाने वाले हैं, जिसमें हम दिखाएँगे पूरा पौधा एकदम लबरेस लाल दिखेगा। और पत्तियों से नहीं, केवल पत्तियों से नहीं, फूलों से भी लाल दिखेगा। हम लोग वो चीज़ भी लेकर आ रहे हैं बहुत जल्दी। अभी नया कितना लगाने वाले हैं आप?
नया अभी चार एकड़ का है चार एकड़ में।
चार एकड़ का है। ये कौन सी वेराइटी है?
ये कश्मीरी गुलाब है कश्मीरी गुलाब।
कश्मीरी गुलाब। तो इस, ये बेचने में तो बहुत दिक्कत आती होगी, फूल कहाँ पर, इसकी कोई सब्जी तो बनती नहीं है।
नहीं ये तो माला वाले खरीद लेते हैं नहीं मंडी में चलता है इसका अच्छा भाव हाँ मंडी में।
अच्छा, मंडी में अच्छा चलता है। कहाँ जाता होगा आपका फूल?
अपना माल तो धामनोद खरगोन धर्मपुरी इंदौर मंडी।
इंदौर। हाँ, मतलब लोगों के लिए मार्केट तो बहुत बड़ा है, पर अभी ये चीज़ की कमी बहुत ज़्यादा है।
बहुत बड़ा हो गया। हाँ।
तो अगर इसे अप्लाई करते हैं तो बहुत अच्छी डिमांड भी है।
जी।
तो बिल्कुल मैं कहूँगा किसानों से कि इंदौर मंडी के लिए रेडी रहें, क्योंकि यहाँ पर कुछ भी अवेलेबिलिटी नहीं है।
हाँ।
साथ ही सनावद में एक गुलाब कतरी वाले भी, गुलकंद वाले भी रेडी हो गए हैं, फैक्ट्री डल गई है, तो वहाँ पर भी डिमांड है काफ़ी।
हाँ। जी।
जिन भी किसानों के पास कुछ हो तो संपर्क भी कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर फ़ील्ड देख रहे हैं हम लोग, ये कितने बीघे का होगा करीब?
ये करीब तीन साढ़े तीन बीघे का तीन से साढ़े तीन बीघे।
तीन से साढ़े तीन बीघे का है। पिछले साल भी ऐसी स्थिति हुई थी तो फिर हम कहाँ पर गए थे?
हाँ ऐसी स्थिति हुई।
कितना वज़न लिया था पहले, जैसे एकदम कम हो गया था, फिर बाद में
एकदम कम हो गया दस किलो पर आ गया पर डे पे उसके बाद फिर गए थे दो कुंटल के आसपास पर डे पर डे पर।
दो क्विंटल पर पहुँच गए। उसके पहले कभी आपने सोचा था कि दो क्विंटल भी आ सकता है?
नहीं आया नहीं संभव था।
कितना हाईएस्ट कितना लिया होगा आपने?
हाईएस्ट इसमें है दो कुंटल पचहत्तर किलो के आसपास।
हाँ तो ये तो हमने पिछले साल केवल लिया, उसके पहले
हाँ उसके पहले वो दो कुंटल के आसपास गए थे पचहत्तर हाँ दो कुंटल के आसपास।
इतना गए थे, है ना? तो बहुत अच्छा है कि आज हम जो देख रहे हैं यहाँ पर लोगों में जागरूकता भी आई है और पास में यहाँ पर गेंदे का भी प्लॉट लगा हुआ है। आपने कुछ भाई प्रैक्टिकली वहाँ पर भी कुछ सफ़ेद फूल क्या लगा रखा है?
हाँ उसमें रजनीगंधा है रजनीगंधा लगा हाँ ट्रायल कर रहे हैं।
रजनीगंधा मतलब उसके भी ट्रायल हो रहे हैं, आने वाले टाइम में हो सकता है हम उस पर भी जाएँगे।
हाँ जी।
और दोस्तों हम बता दें आपको कि हम लोग यहाँ पर एक फूल, एक नहीं कई सारी वैरायटियों के फूल भी लेकर आने वाले हैं, जो छत्तीसगढ़ में काफ़ी फेमस है, वो वाली भी फूल की रेंज हम लोग यहाँ पर भी लेकर आने वाले हैं। गुलदस्ते के लिए भी हम लोग बहुत जल्दी कुछ लेकर आ रहे हैं। एक पार्ट ये वाला है जो गुलाब का नहर के इस साइड में है, और इसमें भी अब मैं इसको आपको एकदम पास से भी दिखा सकता हूँ। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही सुपर एकदम फुटा पूरा, ये कलियाँ, बहुत अच्छी कलियाँ बनकर रेडी है और <laughs> अब फील्ड में भी उतर चुका है। भाव कैसा मिलता होगा एक कम से कम मिनिमम
मिनिमम साठ रुपये प्रति किलो हाँ फिक्स किया देना है साल भर।
साठ रुपए में ये फिक्स करा है आपने कि ये साल भर देना ही है। ओके चलिए, और कितने लोगों को तोड़ने में मेहनत लगती होगी या बहुत ज़्यादा स्ट्रगल वाला या ऐसा कुछ नहीं है?
नहीं ज़्यादा मेहनत नहीं इसमें नहीं मेहनत नहीं।
कितनी बजे शुरुआत करते हैं और कितनी बजे शुरुआत करते हैं और
बच्चे आते हैं तो उठ जाते हैं। सुबह सात बजे से साढ़े आठ बजे तक कंप्लीट हो जाता है एक डेढ़ घंटे।
कंप्लीट हो जाता है? तो दोस्तों एक एक क्विंटल, डेढ़ क्विंटल या दो क्विंटल भी हो तो शायद दस बजे तक लास्ट होगा। इस टाइम तक में पूरा कंप्लीट हो जाता है फील्ड। और एक बार लगाओ, कई सालों तक इसको ले सकते हैं। थोड़ा सा और प्रॉपर प्लानिंग के साथ लगाएंगे तो ज़्यादा अच्छा है। तो धन्यवाद दोस्तों, हैप्पी दिवाली।